बॉलिवुड की ताजा खबर है कि हाली में बॉलिवुड डीवा मलाइका अरोडा की कार का पूने से लोटते समय एक्सिडेंट हो गया है जिसके चलते उन्हें मुंबई के एक अस्पताल में भरती कराया गया है जहां से वो कल सुबह ही डिस्चार्ज हुई है जिसके बाद स उनके तमाम दोस्त उन्हें देखने के लिए उनके घर कर रुक कर रहे हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मलाइका अरोडा के एक्सिडेंट की खबर सुनकर ही सलमान खान और सुनाक्षी सिनहा उनसे मिलने पहुचे थे जिन्हें कैमरा वालों ने स्पॉर्ट नही सदिया कैसे रही इनकी मीटिंग और अब कैसी है मलाइका की हालत यही हम आपको बताएंगे पर यह सब जानने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें आली में मॉडल एक्ट्रस मलाइका अरोडा एक एक्सिडेंट का शिकार बन गई थी बीते शनिवार को खोपोली एक्स्प्रस वे पर मलाइका का कार एक्सिडेंट हुआ था हादसे के फौरण बाद उन्हें मुंबई के अपोलो हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया राहत की बात ये है कि एक दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद वो डिस्चार्ज होकर घर पहुँच गई है जिसके बाद मलाइका के घर आते ही अरजन कपूर उनकी खैरियत हचते ही उनका हाल चाल पूझा है जिसके बाद सल्मान ने बोला कि अब मैं आपका कुछ नहीं लगता पर मैं आपकी बहुत केर करता हूँ और आपको जब भी किसी चीज की जरूरत होगी मुझे बताना आपको किसी से हिचकी चाने की जरूरत नहीं है जब आप ठीक हो जा में वैसे ही नाचते जूमते हुए देखना चाते हैं जैसा की देखते आएं हैं अब बस भगवान के वास्ते जल सी ठीक हो जाओ हलाकि अपने लिए इतना प्यार और सहानु भूती देखकर मलाइका ने सल्मान और सुनाक्षी को थैंक यू थैंक यू बोला है और कहा है कि मुझे नहीं पता था कि आप मेरे लिए एक्सिडेंट के बाद इतना जादा एमोशनल हो जाएंगे भगवान ऐसे रिष्टेदार सभी को दे तो दोस्तों सुनाक्षी और सल्मान के इस बड़पन के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे आप हमें कमेंट करके बताएं और इ